कि नमस्कार स्वागत आपका के न्यूज में मैं हूँ आपके साथ विशाल खबरों का रुप करेंगो से पर नज़र डालते हैं इस वक की हेड्लाइन्स पर कि लोगडाउन में शाधी पर सक्षी के आदेश सिर्फ दस वहमान ही हो सकेंगे शामिल साधी भवनों में और खुली जगवर पर भी साधी समारों नहीं होंगे आज़े रायपूर जिले में बनाए जा रहे हैं बारा नए कोविड सेंटर रायपूर कोरोना के बढ़ते मरीजों की संख्या ने साशन प्रशाशन को सिंता देगी बेमित्रा राजन गाउं और बालोज में दस अप्रल से नौ दिन का लॉकडाउन कोर्वा में दुपहर तीन बे तक ही खुलेंगी दुकाने रायपूर में शाधी अंसुस्टी में दस लोग मंजूर नक्षियों ने बंदग जवान को फिया रहा केंद्री ग्रह मंत्रिया मिस्टार में फोन पर कर जाना हल आप देख रहे हैं के नियोज खबरों का सार्थी मद्रप्रदेश में कोरोना से इस्तिती लगातार बिगरती जा रही है जिसे देखते हो जैन में लॉगडाउन 19 अप्रल तक बढ़ा दिया गया है उधर महाकाल मंदिर के एक पुजारी की कोरोना से मौत होने और दूसरे पुजारी के भी संक्रमित होने के चलते हो जैन के सभी मंदिर बंद कर दिये गया है आपको बता दे कि मुक्वंत्री शुराशिन चौहान ने शनिवार को क्राइसेज मेनेज्मन कमेटी की बैठे की जिसमें सभी ने कोरोना चेन को तोड़ने के लिए लॉगडाउन बढ़ाने का सुझाओ दिया इसके बाद उज्जयन कलेक्टर ने साफ कर दिया कि कमेटी में जिसे सुझाओ दिया है उसे सरकार सहमत है ऐसे में लॉगडाउन बढ़ेगा और जो भी गाइडलाइन रहेगी वा जल से जल जाही की जाएगी महाकाल मंदिर में हम लोगों ने हमेशा सही धान रखा है कि मंदिर जो है वो संक्रमण का स्रोत न बन पाए इसके लिए जो सदालों की संख्या थी पिछले दस्वारा दिनों से कम करके हमने केवल 6000 दिन बर में कर दी थी वो भी मात प्री बुकिंग के अधार पर कर रहे थे और चुकि स्लोट्स के हिसाब से थी इसीरी सोशल डिसेंसिंग के साथ में वहाँ पर जो दर्शन थे वो संभो थे इसके साथ साथ मास्क हमारा 100% अनिवारे था लेकिन फिर भी दुखद रूप से 2-3 पुजारी जो हैं वहाँ पर कुरोना से संक्रमित हो गए अब चुकि लॉकडाउन का फैसला लिया गया है और अगले 9 दिनों के लिए सभी धार में किस्तल बंदे तो मंदिर भी पूरी तरीके से आमस्द्धालों के लिए बंद रहेगा जो वहाँ के पुजारी हैं वहाँ पर रहेंगे हम लोग यह देख लेंगे अगर 44 साल से अधिक की उम्र के पुजारी हैं तो हम लोग तकाल उनको ठीका लगवा दें उज्जैन के महाकाल मंदर में को रोकने को लेकर अनुस्थान चल रहा है अनुस्थान के दौरान मंदर के वरिष पुजारी चंद्रमोहन गुरू का स्वास्थ खराब होने के कारण निधन हो गया जिसके बाद पंडे पुजारियों ने दो मेंट का मौन दक्का चंद्रमोहन गुरू को सिदांजली दी पुजारियों ने आम जन्स से अपील करते हुए कहा कि कुरोना संक्रमा का प्रभावत देश और प्रदेश में लगतार बैसलिया सभी लोगों को कुरोना संक्रमा से बखने के कि अधियर को हम मना रहें कि ताकि कोरोना दूर हो इसी बीच एक दुखत सूचना मिल गई है कि हमारे वरिष्ट पुजारि चंद्रमोंजी पुजारि यहां हमारे भीच में नहीं रहें उसी तार्दमे में भगवान महाकालेश्वर से उनके विंति करिये बैतूल जिले में 19 सारीक तक लोकडाउन लगा दिया गया है लॉक्डाउन के पहले दिन की शुरुवात होते ही प्रशाशन की सक्की देखने को मिल रही है शहर में बाहर से आ रहे या घूम रहे लोगों से पुलिस प्रशाशन द्वारा पूस्ताच की जा रही है आपको पता दे कि लॉक्डाउन को सफल बनाने के लिए जिले में 200 चेक करें जिससे दुबारा लॉक्डाउन ना लगाना पोड़ा है कि खबर शतरपुर से हैं जहां कलेक्टर शिलेंद्र सिंग के आदेश पर कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के लिए पुलिस प्रशाशन सलकों पर रुत्रा वहीं एस्जम विनेद्वेदी ने कहा कि अंद्रदेश सहित पूरे देश में पैर पसारने लगा है इसलिए शाशन द्वारा निर्धारिक गाइडलाइन का पालन करें साथ ही कोविक पीका लगवाएं मास्ट संहिंटाइजर का प्रयोक करें और उचित दूरी बनाये रखते हैं करोना के बगते मामलों को देखते हुए रतलाम के लेक्टर कैलाज चंद के द्वारा संपूर जिले में दस दिन का लॉकडाउन लगाए गया है आपको बताते हैं कि रतलाम जिले में प्रते एक दिन सौ के करीब मरीज सामने आ रहा है विगत तीन दिनों से यह आकला 418 हो चुका है जिसको लेकर प्रशाशन के द्वारा सक्ति दिखाते हुए दस दिनों के लिए लॉकडाउन लगाया है वहीं विपक्षी दल ने समाज के व्यक्ति एवं वैपारी संगटोनों के साथ में लेकर विजूत प्रशाशन किया विपक्षा कहना है कि मासर तीन दिन के लॉकडाउन से ही कासी कुछ परिवर्तन हो सकता था जिसमें 10 दिन का लॉकडाउन लगाकर गरीब मज़ूर वर्क के लोगों को ज्यादा परेशा ना पीछे का सोचा पेले भी ऐसा ही हुआ था जबकि आज उनको चीज समझ लेने नहीं थी कि कुछ टाइम देना चीए लोगों को और पूरे जिले में लागडाउन यहां पे कोई कोरोना की बड़ी संक्यानी है कि इत्ती सक्ति से नो दिन के लिए लागडाउन किया गया ह जैसा इतना बड़ा शहर है वहां पे दो दिन का लागडाउन और यहां पे नो दिन का इसके विरोध में सभी व्यापारी लोग और सभी जन प्रतिनीदी वगेरा सब लोग हम यहां पर आया थे सब्सक्राइब करेंगे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग पूरी तरीके से नाकाम है यह चाते हैं कि सिरी राम सरकार यह सिरी राम सरकार निये रावन राज इस प्रदेश में लागू हो गए महा महीम राजोबाल महोदय के के नाम से कॉंग्रेस पराटी में आज एक ग्यापन सवाप है जिसमें लॉट्डाउन का विरोध करते हुए उसको सवाप्त करने के लिए लिखा हुआ है वो ग्यापन मूल्ता क्ने के मार्दियं से महा महीम तो इस वामले में बिल्कुल कर दिया था कि किसी प्रकार की काला बजारी ना हो इसका ध्यान अखा जाए और अगर कोई शिकायत आती है वेक्टिका तो उसमें साधी व्याव में बिल्कुल पर्मिशन है पचास वेक्टियों का वर वदूपक्ष प्लस उनके जो कर्मचारी जो व्यवस्था में लगे हैं अधिक्तम पचास लोगों को मिलाकर अनुमती के प गुंशन होई तरु क्या यहां पूरे जले के आंदر पहले यह निने लिया था कि बापी जिएनदर केवल तीन दिन के लागडाउन की बात कहीं गी से लेकिन अचानक जैसे जनता को पता चला कि लांग डांटी जो परिष्टितिया है और जयरेट 19 तो इस नहीं गश्य दा और चोटे-चोटे काम करने वाला आदमी वैसे ही आई उसकी आर्थिक इस्तिती बदाली की इस्तिती में है और पिछले एक वर्स के लागडाउन के और कोरोना के संक्रमन के दोर में आदमी उससे उबर के नहीं आया और उसके पहले उसके तुरंत बाद इस प्रकार का जो ला रहे हैं पिपलोदा है इन सारे छेत्रों को इस से बाहर रखा जाए यहां रुकते चोटे से बेक लेए जल्दा से रोंगे आप देख रहे हैं की नियोज ख़बरों का सार्थी उत्राखन लगभग 54,000 वर किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ राज जहां वन्य जीवों और वन्संपदाओं का विशाल भंडार है एक छोटी सी चिंगाली भी प्रकृति के इस अनुपम सौंदर्य को भयावह बना सकती है बनों की आग ना सिर्ख ग्रामिनों की खुशाली को नश्ट कर देती है बलकि वन्य जीवों के लिए भी काल साबित होती है इस चुनौती का सामना करने के लिए मुख्यमंद्री श्री तीरस सिंग्रावत ने 5,000 महिलाओं को बना अगनी नियंदर अभियान में शामिल किया है अत्याधुनिक अगनी शमत उपकरन लेने के साथ सब्वेधन शील क्षेतरों का दोन से सर्वेक्षन कारे भी शुरू किया गया है दूरस्त और दुर्गम क्षेतरों में आपात कालिन इस सिती में हवाई सेवा का भी उप्योग किया जा रहा है आईए हम सब मिलकर अपने बनों को आग से बचाने का प्रियास करें आपकी जरासी शावदानी हमारी अमोल्य प्राकृतिक शंपदा को बचा सकती है आप से अपील है कि बनों में आग लगने की सूचना जल से जल बन विवा को दें कि आप देख रहे है की नियूस ख़बरों का सार्थी कि अगरे के बाद आपका स्वागत है ख़बर गौालियर में मदब्रदे सरकार के आदेश के बाद गौालियर शहर में 60 गंटे का लॉकडाउन लगाया गया है जिसके तहर जिला प्रशाशन के आदेश पर एमर्जंसी से वाओं को छोड़ बाकी सब कुछ बंद किया गया है लेकिन इन सब के बीच एक स्कूल प्रबंदन की बड़ी लापरवाही सामने आई है जिसमें लॉकडाउन के दिन यानि आज शनिवार को सुबह बच्चों को स्कूल बुलाकर उनकी जान जोखिम में डाली जा रही है जैसे ही मीडिया को स्कूल प्रबंदन के इस मनमानी रवईय की जानकारी लगी वैसे ही स्कूल प्रबंदन ने धीरे-धीरे स्कूल से बच्चों को घर से ले निकालना शुरू कर दिया कि अच्छली क्या है बच्चों को कम्यूनिकेट नहीं हो पाया था आज का कि पेपर जो है उनका बोर्ड का प्रेक्टिकल था त्वेल्थ बोर्ड का और उसकी विज़े से कुछ बच्चे आये थे उनको अपन कमरे में बिठा करके उनके पेरेंट्स को बला करके वापस कर जा प्रेक्टिकल नहीं हो रहे हैं और वो पूछने के लिए उनको वापस कर दिया गया क्योंको बोर्ड का प्रेक्टिकल था उनके लिए कलेप्टर और एश्पी ने सड़क पर उतर कर शहर का मौइना किया शत्र साल चौराहे पर लॉकडाउन का पालन करने के लिए मौजूद के लेप्टर शेलिन सिंग और पुल्स अधिक्षक सचिन शर्मा ने जब आतिस्वाजी होते देखी तो काफिले के साथ आतिस्वाजी स्थल पहुंचे जहां बेनी गंज महले में पहुंचकर एक घर का शटर खुलवाया गया और वहां रह रहे लोगों से आतिस्वाजी किया जाने की जानकारी लिए वहां रहे रहे परिवार ने मांगली कारक्रम होने से आतिस्वाजी करने की जानकारी दी जिस पर बिना अनुमती के आतिस्वाजी करने और लॉकडाउन का उलंगन करने पर अधिक्षक्न अफ़ायार दज करने के निर्देश दिये हैं सतना जिले के अमर पाटन में कोरोना मरीज की संख्या में लगातार इजाफा हुरा है लेकिन अस्पताल प्रबंधन इस भीशर महमारी में भी लापरवाही करने से बाज नहीं आ रहा अस्पताल में एक यूवक को आटी पीसियार के सेंपल के लिए बिना आटी पीसियार सेंपल रसीद भी दे दी गई जिसके बाद यूवक डॉक्टर बीजी एज बधोरिया बीमो अमर पाटन से आटी पीसियार रिपोर्ट को लेकर बात करने गया सुआ सुबा के करमचारी बिजेश किवारी ने कहा कि यह पर्ची हमें दे जब यूवक में पर्ची नहीं दी तो उसके साथ मार पीड की गई और पर्ची अफ़ायार दश कराने के भंचे दी गई यह स्लिप दिखाऊंगों को यह ऐसा ऐसा आप यहां पर चल रहा है उन्होंने आकर मेरे से हाथा पाई कि जीना जब्टी हुए जो कि आप उन्हों पुदी देखा वहां पर जो भी थे और भी लोग खड़े थे सभी ने देखा अब यहां पर जाके मिलो अब तो इसके बाद में जो दोसी है अगर आप लोग दोसी ओ तो आप लोग उन्हों इसका रूप से कमजोर नागरिकों को स्वेम का आवाज उपलब्द कराने के लिए प्रधान मंत्री आवाज शुज़ना चलाई जा रही है लेकिन सियम सिवराज के ग्रै जिले सिहौर में इसका लाब जरूत मंदों को नहीं मिल पा रहा है योजना शुरू हुए दस साल बीद गए लेकिन जिले में अभी भी अनेक ऐसे गरीब भोले भाले नागरिक हैं जो कच्छे मकान में तूटी फूटी छतों के साहरे अपना करने के लिए पंचायतों को अधिकरित किया गया है आपके द्वारा यह बात मेरे संग्यान में लाई गई है और यह गंभीर मुद्दा है मैं इस पर खुदी इस पर जांच करवाँगा और लाब यह होगा कि अगर वो पात रहें तो उनको लाब मिलेगा यह मैं इस गोविन सिंग्ग द्वारा जैदेव पैलेस का निर्माल वर्साइक उप्योग के लिए किया जा रहा है जिस पर 2016-17 में अपर कलेक्टर ने बच अपर बेदखली का आधेज भी जारी किया था जिससे बाद अतिकमल कारियों ने अपर आयुक्त सागर की भी श्रण लेली थी जिससे उपर आयुक्त ने सभी को आधेज जारी करते हुए तहसील को आधेज के परिपालन के और सिर्णता दिखाते हुए कारवाई करने का आधेज दिया था इसके संबंद में तहसीलडार पी उस दिश्चत अतिकमल धारियों पर 50,000 रुपय का जुर्वाने कर साज की भ असरा नम्बार 1314 बटे 3 जो साज की भवनन के लिए साजन से सुरच्छत जमीन है जिस पर गोवन सिंग जैदेव सिंग दोनों ब्यक्तियों द्वारा साजन की मिली भगत से किसी समय अपने नाम फरजी वारा तरीका से पट्टे करा लिये जिस पर निर्मान करा लिया उस प मैंने शाजन द्वारा शाजन के हित्मे किस कुन लड़ा निरंतर जिस पर तीन तीन ओडर शाजन के हो गए जिस पर कोई कर रवाई नहीं हो रही यहां रुपते एक छोटे से ब्रेक लिए जल नाजिर हो गए कि आप देख रहे हैं की नियूज को कव्रों का सार्थी को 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 रोना वायरस का खत्रा अभी टला नहीं है आए मेरे शाथ आप शंकल्प लें कि हम को रोना से शावदान रहेंगे और अपने शातियों को भी इसे शावदान रखेंगे आप भी इस खातिक विशानों को रोकनी समन्दी सभी आवशक सावधानिया बरतने का वचन दीजिए वचन दीजिए कि सदे मास्क पहनेंगे और दूसरों से कम से कम दोगत की दूरी बिलाए रखेंगे और हाथों को साभून और पानी से धोईंगे दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रोथसाहित करेंगे विश्व का सबसे बड़ा वेक्षिन इस भी यान हारे देश में चलना यह वेक्षिन पूरी तरह स्वरक्षित है बारी आने पर इस वेक्षिन को आप जबूर दिकर लगाने के बाद भी मास लगाना वो दोगे की दूरी रखना आउश्चक है हम सब एक साथ मिलकर COVID-19 के खिलाब इस लड़ाई को जीतेंगे दवाई भी कड़ाई भी जुबाई के लिए उड़े चला घरों की जमी पर खुशबू अपने पन की डूंधेता औरों की जमी पर मेरे माटे की ये जुबाई मेरे माटे की ये जुबाई है मुझ से दूर मिलो दूर पर ये दिल है की चक रहा है उन्ही अलवाज का नूर नूर और नूर नूर दूर कितना भी जाए इस जुबाई से दूर नाचा पाऊ विमर वोलो जुबाई के स्री योगी सरकार में उत्तरप्रदेश तरक्य की राह पर बन रहा सेवा और सुषासन से योगी सरकार ने यूपी की तस्वीर बदल कर रख दी बीती सरकारों में जो नहीं हुआ वो योगी सरकार ने कर दिखाया है एक लाख बावन हजार से अधिक कन्याओं का विवाह संपन्ल कराया अठावन हजार ग्राम पंचायतों में सामुदाईक शोचालाई का निर्मार कराया उन्नीस लाख च्वालीस हजार महिलाओं को रक्षाबंधन पर निशुल्क बस यात्रा कराया इनसेफलाइटेस में 75 प्रतिशत की कमी मृत्यूदर में 95 प्रतिशत की गिरावट निवेशकों को SGSP से 200 से 300 प्रतिशत तक की छूट जेवर, कुशिनगर और अयोध्या में अंतराश्रिय एयरपोर्ट गोरकपुर में पूर्वान्चल के पहली चुडिया घर का निर्मार गोरकपुर और राइबरेली में एम्स की स्थापना और संचालन कोरोनाकाल में वर्चुल क्लास से सिक्षा की व्यवस्था ट्रांस्फार्मर खराब होनी की स्थती में 24 घंटे में सुधार को सेवा और सुषासन से योगी सरकार ने मुम्किन कर दिखाया है सेवा और सुषासन की चार्था प्रेक के बाद आपका स्वागत है खबर शायडोल जिले के सेह जहां अंतिम शोर इस्तित नगर परिशत खांड के ग्राम संदौली में भूम आफ्याओं द्वारा खुले आम साचन प्रशाशन की आंख में धूल जोक कर बिना अनुमति के आवैज प्लाटिंग की जा रही है जबकि इनके पास को लुनाइजर एक के गाइडलाइन नगर विकास पधिकरों का लाइसेंस एंजीटी का पर्मीशन जिला कलेक्टर एस्जम नगर पालिका किसी की भी एनोसी नहीं है फिर भी दबंगई से खुले आम अवैक प्लाटिंग कर रहे हैं और बिक्री कर रहे है जिसके विरोध में भूमी स्वामी राम अवतार बैस ने साथ इस्थानी लोगों लोड़ा दिला प्रशाचन से ऐसे अवैक प्लाटिंग की खरीद विकरी पर रोक लगाने की मांग की अब आगाल है अब लाइगे चोरिन चोरिम रेजियस्टी पॉट्ठा करावाई अब हम जाने नहीं रेजियस्टी पॉट्ठा हमा जागाजर्म हड़ ले थे राज्य सोनी अब बार जनता उने बार जमाने चोरिन चोरिन लाईगे हमा इए तीन पाँच पढाएगे अर करने के लिए और उसके मौकी की जाच के लिए तैसिल्दार पादेशित कर दिया गया है तैसिल्दार द्वारा जब तक अपनी रिपोर्ट नहीं आती है अब तक अब इसमें कोई कार्वाई है वहां कुछ फूतर के माधन से जानगाई मिलें कि उस हलके में जो पटवारी है वो अपने माताजी के नाम से उन माफियां से प्लाक आवो किये हैं कि समबन में क्या बोले हैं प्रादि गद्विदिया रुकने का नाम नहीं ले रही है मामला से विल नाइं स्थाना छेत्र का बताया जा रहा है तरसल एक मिठाई की दुकान पर दो लोगों में मामली विवाद हो गया जिसके चलते एक यूवक्त में दूसरे यूवक्त पर कच्टे की बट से वार कर दिया और फिर हवाई फायर भी किया जिसके आज पास ख़ले लोग और दुकानदारों में दह्शत फैल गई यह सारी घटना दुकान में लगे सिसी टीवी में कैज हो गई कि इंदोर राज साइबर पुलिस ने विदेशी नाइजीरियन यूवक्त को धोका धड़ी के इल्जाम में गिरफतार किया है साइबर सल्कों महिला द्वारा शिकायत की गई थी कि सोशल मीडिया और विदेशी यूवक्त से दोस्ती हुई फिर धीरे धीरे काफी बात बढ कि इसने का लालस देकर महिला से लागों रुपया लग अलग बैंक में ट्रांसफर करा लिए लेकिन कोई उपहार नहीं भेगे जब इसकी शिकायत राज साइबर सेल को की गई तो साइबर सेल की पुलिस ने जीरिया ना रूपी को गिरफतार किया जिससे राज साइबर सेल कि इंदौर एकाई में 62 वर्षी रानी सतीगेट निवासी महिला हैं उन्होंने ये शिकायत दर्च कराई थी कि किसी अग्यात र्यक्ती ने जिसने अपना नाम डैविड लॉरेंस बताया था उसने उन से फेस्बुक पर मितरता की और फिर वाटसेप मेसेंजर के माध्यम से फेस्बुक मेसेंजर के माध्यम से लगातार उनसे बातचीत करता रहा उनका विश्वास हासिल किया और फिर उनको मेहंगी जो गिफ्ट है एक करोड से ज्यादा के उसकी कीमत उसने बताई तकतित रूप से और वो भेजने के नाम से अलग अलग बैंक खातों में इनसे लॉकडाउन लगाया है जिसको लेकर पुलिस की टीम लोगों से लॉकडाउन का पालन करने के लिए गस्ट पर निकली है जहां कार के पास पुलिस को कुछ दिखाई दिया पुलिस ने गाली की तलाशी लिए और पुलिस ने गाली में तीन पेटी शराब मिली जिस पर ने भिजवा दिया है साथ ही मौके से कारोपी को भी गिरबतार किया है कि फिलाल इस बूलिटर में ताहीं देख रहे हैं के निज़ इंडिया नमस्कार आप देख रहे हैं के निज़ खबरों का सार्थी जुबाई के लिए उड़े चला घरों की जमी पर खुशबू अपने पन की डूंधेता औरों की जमी पर मेरे माटे की ये जुबाँ मेरे माटे की ये जुबाँ है मुझ से दूर मिलो दूर पर ये दिल है की चख रहा है उन्ही अल्फाज का नूर नूर और नूर दूर कितना भी जाओ इस जुबाँ से दूर ना चापाओ विमल बोलो जुबाँ के स्वी खेल खेल में खेल का खयार हर चीज से चुड़ा हर सवार आई पिल में कौन करेगा कमार मैच से मैदान तक सब कुछ देखिए अपरकर रोज शाम 6 बजे सेर के नूस पर जब आपकी सोच को अंधेरा घेर लेता है और सिस्टम भी मूँ फेर लेता है जब वादों की परते खुलने लगती है और हारी उम्मीदों का उचा धेर लगता है जब सडक पर एड़ी की दगण देखकर अब तक जो भी हुआ सब बेअसर लगता है तब चिंतन से डगर होगी आसान अंधन से निकले का समधान संधन आप देख रहे हैं की नियोज ख़बरों का सार्थी बिहार बंगाल बॉडर पर मॉड लिच्टिन के शंगन एसेचो को भीलने पीड़ पीड कर उतारा मौत के घाट चोर को पकलने गय थे एसेचो अच्छिनी कुमार अंधन लिचल बंगाला बंगाल में अब जैडियो करेगा खेल अब बिहार त्रहवी छेतरों में चुनाओ जैडियो ने कशी कमर को अ मितीश कुमार भी ममता को दें गे चुनाओ ती क्परोणा को लेगर सरकार का बड़ा फैसरा सरकारी प्राइविट ओफिसों में 33 फीज़ी ही हाजरी धर्मिस्तल बंद शाम 7 बजे दुकान शोरूम मार्किट होंगे बंद स्कूल कॉलेज कोचिंग की छुटते PMHCH के कोरोना वाट पूल अब नो एंट्री 100 से अठा डॉक्टर रिजर्व 82 बट पटना में वैक्सीन शॉट जिले में भी किल्लत वैक्सीन एक्स्ट्रेस को देना पड़ा धक्का मध्यपुरा में साथ सेंटर में एक आप देख रहे हैं के नियोज ख़बरों का सार्थी अब रुक करते हैं ख़बरों की और पश्चिम बंगाल के उत्तर दीजापुर से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है जहां भीड ने बिहार की किशन गंज के एसचों की पीट पीट कर हत्या कर दिया बताया जा रहा है कि भीड ने एसचों को और उनकी टीम को बाइक चोरी करने वाला समझ दिया और बंधक बना लिया इसके बाद भीड ने एसचों पर हमला कर दिया बाद में पता चला कि किसंग जैंचे टाउन ठाने में एसचों अश्वनी कुमार की पश्चिम बंगाल के गुबला पोकर ठाना छेत्र में पंता पाड़ा गाउं में मौब लीचिन कर दी गई है तर्शों अश्वनी कुमार इलाके में मोटर साइकल चोर्ग सूचना पर पहुंचे थे और दलबल के साथ रेड करने कहते पस्चिम बंगाल के इसलामपुर में इलाज चितान उंकी म क्या लगिया परीजन अब बहने क्या आप मांग करते हैं भाई की मोट हुई इस तरह से आप लोग की मांग क्या दोसी पकरे जाए मुखमंतरी सुरी नितीश कुमार जी से मेरी बात हुई उनके संग्यान में सारी बाते हैं और मान्य मुखमंतरी जी ने कहा कि हमने डीजीपी से भी बात किया होम सेक्रेटरी से भी बात किये और जो भी मुआवजा और उनको जो भी मदद मिलना है वो सरकार तुरंत घोषना करेगी और उनके परिवार को सब कुछ मिलेगा इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि हमने डीजी से कहा है कि किसी भी परस्तिती में अपराधी को बंगाल से बचने नहीं दिया जाए और उसको कानून के दाएरे में लाकर के सजा दिलाने का काम करें आको बता दे किसंगेंट ऐसे चोग को भील ने पीट पीर कर मौत के घाट उतारा बिहार बंगाल बॉडर पर मौब लीचिंग हुई कि बाइक चोरों को पकड़ने गए हुए थे उनके साथ मुद्भेड चल लाई थी लेकिन वहां की पब्लिक नहीं उन्हें ही बाइक चोर समझ लिया उनकी टीम को बंधक बना लिया और पीट-पीट कर उनकी हत्या कर दे तस्वीर आप देख रहे हैं जब बंगाल के कि इसमाइल पुर में उनका इलाज चला लेकिन अश्वनी कुमार ने वहां उन्हें डॉक्तर्स ने मित्व गोशित कर दिया कि बिहार में जंदल राज बनता जा रहा है और लगातार अपराद भलते जा रहे हैं और लगातार इस घटना के बाद विवख्ष भी हमलावर है और नितीश कुमार के प्रतिनिदी के रूप में डॉक्तर दिली वहां पहुचे हुए तो उन्होंने कहा कि बीज़ीपी सहाब से और चीफ सकेटरी से बात हुई है पूरा मामला मुक्मंत्री के संग्यान में कि अधार्चा सदर अस्पताल और पाड़ा मेडिकल समेथ जिले